नमस्कार दोस्तों, आज हम देखने जा रहे हैं लूट और डकैती के विषय में। यह अध्याय सत्रह है। आईपीसी के स्थान पे जो नई B N B N S I है, भारतीय न्याय संहिता 2023 आई है, उसका यह अध्याय सत्रह है। अध्याय सत्रह तीन सौ तीन से तीन सौ चौंतीस धाराओं में विभक्त है और लूट और डकैती के विषय में 309 से 300 धाराओं में विभक्त है। जो आपकी बी एन एस है, एक जुलाई 2024 को लागू हुई थी। इसमें अध्याय इसमें बीस हैं, धारा इसमें थ्री फाइव एट हैं और पैंतालीसवें नंबर का इसका क्रमांक है। तो देखते हैं लूट और डकैती के विषय में। धारा 309, धारा 309 कहती है सब प्रकार की लूट में या तो चोरी या उद्दापन होता है। सभी प्रकार की लूट में या तो चोरी है या फिर उद्दापन होता है। सेकंड पॉइंट देखते हैं 309 धारा का, चोरी लूट है, चोरी लूट है यदि उस चोरी को करने के लिए या उस चोरी को करने में या उस चोरी द्वारा अभिप्राप्त संपत्ति को ले जाने या ले जाने के प्रयत्न करने में अपराधी उस उद्देश्य से स्वेच्छा किसी व्यक्ति की मृत्यु या अपहति या उसका सदोष अवरोध या तत्काल मृत्यु का या तत्काल अपहति का या तत्काल सदोष अवरोध का भय कारित करता है या कारित करने का प्रयत्न करता है। तो तीसरा वाला पॉइंट देखते हैं, उद्दापन लूट है यदि अपराधी वह उद्दापन करते समय भय में डाले गए व्यक्ति की उपस्थिति में है और उस व्यक्ति को स्वयं उसकी और किसी अन्य व्यक्तियों की तत्काल मृत्यु या तत्काल अपहति या तत्काल सदोष अवरोध के भय में डालकर वह उद्दापन करता है। इस प्रकार भय में डालकर इस प्रकार भय में डाले गए व्यक्ति को उद्दापन की जाने वाली चीज उसी समय और वहां ही परिदत्त करने के लिए उत्प्रेरित करता है। स्पष्टीकरण देखते हैं। स्पष्टीकरण अपराधी का उपस्थिति होना कहा जाता है। अपराधी का उपस्थिति होना कहा जाता है यदि वह उस अन्य व्यक्ति को तत्काल मृत्यु के, तत्काल अपहति के, तत्काल सदोष अवरोध के भय में डालने के लिए पर्याप्त रूप से निकट हो। दृष्टांत देखते हैं। का या को दबोच लेता है और या के कपड़े में से और या के कपड़े में से या का धन और आभूषण या की सम्मति के बिना कपट पूर्वक निकाल लेता है। यहाँ का ने चोरी की है और यह चोरी करने के लिए स्वेच्छा या का सदोष अवरोध कारित किया है, इसलिए का ने लूट की है।
नेक्स्ट देखते हैं, का या से यह कहकर सम्मति अभिप्राप्त करता है कि तुम्हारा शिशु मेरी टोली में, मेरी टोली के हाथों में है। का या से यह कहकर सम्मति प्राप्त करता है कि तुम्हारा शिशु मेरी टोली के हाथों में है, यदि तुम हमारे पास दस हजार रुपये नहीं भेज दोगे तो वह मार डालेगा। यह उद्दापन है और इसी रूप में दंडनीय है, किंतु यह लूट नहीं है जब तक कि या को उसके शिशु की तत्काल मृत्यु के भय में ना डाल दिया जाए। नेक्स्ट देखते हैं, जो कोई लूट करने का प्रयत्न करता है वह कठिन कारावास से, जिसकी अवधि सात वर्ष तक की हो सकेगी, दंडित किया जाएगा और जुर्माने का दायी होगा। छठवां पॉइंट देखते हैं, यदि कोई व्यक्ति लूट करने में या लूट के प्रयत्न करने में स्वेच्छा उपहति कारित करता है तो ऐसे व्यक्ति और कोई अन्य व्यक्ति ऐसी लूट करने में या लूट का प्रयत्न करने में संयुक्त तौर पर सम्मिलित होगा, वह आजीवन कारावास से या कठिन कारावास से, जिसकी अवधि दस वर्ष तक हो सकेगी, दंडित किया जाएगा और जुर्माने का दायी होगा। धारा तीन सौ दस क्या कहती है? जब पाँच या पाँच से अधिक व्यक्ति संयुक्त होकर लूट करते हैं या करने का प्रयत्न करते हैं, या जहाँ की वे व्यक्ति जो संयुक्त होकर लूट करते हैं या करने का प्रयत्न करते हैं और वे व्यक्ति जो उपस्थित हैं और ऐसे लूट के लिए जाने या ऐसे प्रयत्न में मदद करते हैं, कुल मिलाकर पाँच या पाँच से अधिक व्यक्ति तथा प्रत्येक व्यक्ति जो इस लूट करता है या उसका प्रयत्न करता है या इसमें मदद करता है, कहा जाता है कि वह डकैती करता है। तो डकैती की परिभाषा तीन सौ दस धारा में दी गई है। नेक्स्ट देखते हैं दूसरा पॉइंट, जो कोई डकैती करता है वह आजीवन कारावास से या कठिन कारावास से, आजीवन कारावास से या कठिन कारावास से जिसकी अवधि दस वर्ष तक हो सकेगी, दंडित किया जाएगा और जुर्माने का भी दायी होगा। यदि ऐसे पाँच या पाँच से अधिक व्यक्तियों में से जो संयुक्त होकर डकैती कर रहे हों, कोई एक व्यक्ति इस प्रकार डकैती करने में हत्या कारित कर देता है तो उन व्यक्तियों में से प्रत्येक व्यक्ति व्यक्ति हत्या से या आजीवन कारावास से या कठिन कारावास से जिसकी अवधि दस वर्ष से कम नहीं होगी, दंडित किया जाएगा और जुर्माने का दायी होगा। एक व्यक्ति डकैती करते समय यदि हत्या कर देता है तो ऐसा माना जाएगा कि प्रत्येक व्यक्ति ने संयुक्ति से सहमति से हत्या की है। नेक्स्ट पॉइंट, जो कोई डकैती करने के लिए कोई तैयारी करता है वह कठिन कारावास से जिसकी अवधि दस वर्ष तक की हो सकेगी, दंडित किया जाएगा और जुर्माने का भी दायी होगा। पांचवा पॉइंट, जो कोई डकैती करने के प्रयत्न से एक एकत्रित पाँच या पाँच से अधिक व्यक्तियों में से एकत्रित होते हैं, वह कठिन कारावास से जिसकी अवधि सात वर्ष तक की हो सकेगी, दंडित किया जाएगा और जुर्माने का भी दायी होगा। छठवां पॉइंट, जो कोई ऐसे व्यक्तियों की टोली का जो डकैती करने के प्रयत्न से सह संयुक्त है, वह आजीवन कारावास से या कठिन कारावास से जिसकी अवधि दस वर्ष तक की हो सकेगी, दंडित किया जाएगा और जुर्माने का भी दायी होगा। धारा 311 यदि लूट या डकैती करते समय अपराधी किसी घातक आयुध का प्रयोग करके या किसी व्यक्ति को घोर उपहति कारित करता है या किसी व्यक्ति की मृत्यु कारित करने या उसे घोर उपहति कारित करने का प्रयत्न करता है तो वह कारावास से जिससे ऐसा अपराधी दंडित किया जाएगा, सात वर्ष से कम नहीं होगा। धारा 312 यदि लूट या डकैती करने का प्रयत्न करते समय अपराधी किसी घायक, घातक आयुध से सज्जित है तो वह कारावास से जिससे ऐसा अपराधी दंडित किया जाएगा, सात वर्ष से कम नहीं होगा। नेक्स्ट है आपका 313 और लास्ट धारा है ये, जो कोई ऐसा व्यक्ति जो कोई ऐसे व्यक्तियों की टोली का है जो संभवतः चोरी या लूट करने से सहयुक्त हो सहयुक्त हो और यह टोली डाकुओं की टोली नहीं है, वह कठिन कारावास से जिसकी अवधि सात वर्ष तक की हो सकेगी, दंडित किया जाएगा और जुर्माने का दायी होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, देखेंगे वीडियो में संपत्ति के आपराधिक दुर्विनियोग के विषय में। आज हमने वीडियो में देखा लूट और डकैती के विषय में संपूर्ण जानकारी। यह आपका अध्याय सत्रह था। ऐसी ही जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे सबसे पहले आप तक वीडियो पहुँच सके। हम लॉ, इंग्लिश और जीके से संबंधित क्लास लाते रहते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.